नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 5 नवंबर, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार पुलिस में Sub Inspector बनने का सुनहरा मौका, जानिए Phase-2 शिक्षक भर्ती से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। कुछ दिन पहले आई वेब सीरीज ने मिर्जापुर और पंचायत को किया पीछे। Bihar Board Matric Sentup परीक्षा की तिथियां घोषित। अजय जीत को बरकरार रखना चाहेगा भारत, आज होगी कांटे की टक्कर। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार पुलिस में Sub Inspector बनने का सुनहरा मौका। बिहार पुलिस अधीनस्थ सेवा आयोग Sub Inspector के कुल चौसठ पदों के लिए भर्ती निकाली गई है, जिसमें बिहार पुलिस अवर सेवा, मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग में तिरसठ और निगरानी विभाग में एक दरोगा के पद शामिल हैं। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह बीपीएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट bpssc.bih.nic.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख 4 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार के पास किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय के कॉलेज से ग्रेजुएट की डिग्री होनी अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए अधिसूचना को देख सकते हैं। जानिए Phase-2 शिक्षक भर्ती से जुड़ी महत्वपूर्ण बातें। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के पैटर्न में कुछ बदलाव करते हुए द्वितीय फेज की शिक्षक भर्ती प्रक्रिया की घोषणा कर दी गई है। बता दें कि आयोग की ओर से जो बदलाव किए गए हैं, जिसमें सबसे पहला बदलाव ये है कि पहले जो शिक्षक भर्ती परीक्षा 2 दिन में हुई, अब वह एक दिन में ही आयोजित करवाई जाएगी ताकि अभ्यर्थियों को रात्रि विश्राम न करना पड़े। वहीं दूसरा बदलाव ये कि अब प्रश्न पत्र में कुल 50 प्रश्न रहेंगे, जिसमें से 30 प्रश्न क्वालिफाइंग नेचर के होंगे। तीसरा बदलाव, मेरिट में टाई ब्रेकर होने पर भी कुछ बदलाव किया गया है। टीआरई 1 में टाई ब्रेकर में डेट ऑफ बर्थ और अल्फाबेटिकल ऑर्डर पर नाम लिया गया था। वहीं अब पेपर 3 के प्रदर्शन के आधार पर टाई ब्रेकर का फैसला होगा। चौथा बदलाव की पेपर के भाग 2 और 3 को मिलाकर मेरिट लिस्ट के लिए कुल 120 अंक होंगे। यदि इसमें टाई ब्रेकर रिजल्ट आता है तो भाग 3 के अंकों के आधार पर योग्य अभ्यर्थी चुने जाएंगे। वहीं अगर इसमें भी टाई ब्रेकर होता है तो भाषा जो क्वालिफाइंग नेचर है उसमें जिसे ज्यादा अंक मिले होंगे वो पास होंगे। पांचवा बदलाव की भाषा विषय में टाई ब्रेकर होगा तो इसके बाद नाम और डेट ऑफ बर्थ को वरीयता दी जाएगी। छठा बदलाव की पेपर में भाषा भाग में 8 प्रश्न अंग्रेजी और 22 प्रश्न हिंदी भाषा के रहेंगे, जो कि कुल 30 अंक का होगा और 9 अंक क्वालिफाइंग माने जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके लिए 5 नवंबर यानी कि आज से 14 नवंबर तक ऑनलाइन निबंधन और भुगतान की तिथि है। वहीं विलंब शुल्क के साथ 17 नवंबर 2023 तक आवेदन लिया जाएगा। इसके अलावा आवेदन करने की अंतिम तिथि 25 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है।
बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे महात्मा गांधी सत्याग्रह स्मारक के बारे में। महात्मा गांधी सत्याग्रह स्मारक मोतिहारी का एक प्रमुख स्थल है। यह स्थल मुख्य शहर में स्थित है। यहाँ पर आपको एक स्मारक देखने के लिए मिलता है, जहाँ पर महात्मा गांधी जी से संबंधित बहुत सारी वस्तुओं का प्रदर्शन किया गया है। यहाँ पर आपको लाल पत्थर और मार्बल से बना हुआ एक स्मारक देखने के लिए मिलता है, जिसमें गांधी जी की तस्वीरें और बहुत सारे विचार लिखे गए हैं। यहाँ पर आपको बहुत सारी जानकारी मिलती है। यहाँ पर छोटा सा पार्क बना हुआ है, जहाँ पर आप बहुत सारी एक्टिविटी कर सकते हैं। पार्क को अच्छी तरह से मेंटेन करके रखा गया है। यहाँ पर झूले हैं जो बच्चों को बहुत आनंद देते हैं। यहाँ पर सारे स्वतंत्रता सेनानियों के स्टैचू भी देखने के लिए मिलते हैं। यह जगह अच्छी है और आपको यहाँ पर जरूर घूमना चाहिए। इस स्मारक को सत्याग्रह स्मारक के नाम से भी जाना जाता है। यह पूर्वी चंपारण में घूमने लायक जगह है। अजय जीत को बरकरार रखना चाहेगा भारत, आज होगी कांटे की टक्कर। आज यानी कि 5 नवंबर को विश्व कप 2023 में सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर चुकी टीम इंडिया अपना आठवां मुकाबला साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलने वाली है। बता दें कि यह मैच कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में दोपहर दो बजे से खेला जाना है। बता दें कि एक तरफ जहां भारत ने अपने बीते सभी सात मैचों में जीत हासिल की है, तो वहीं साउथ अफ्रीका ने सात में से छह मैचों में जीत हासिल की है। मालूम हो कि अब तक भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच वनडे फॉर्मेट में कुल नब्बे मैच खेले गए हैं, जिसमें से टीम इंडिया ने सैंतीस मैचों में जीत हासिल की है, तो वहीं पचास मुकाबलों में दक्षिण अफ्रीका ने जीत हासिल की है, जबकि तीन मैच का नतीजा नहीं निकला। वनडे वर्ल्ड कप में दोनों पांच बार भिड़ चुके हैं और साउथ अफ्रीका ने तीन जबकि इंडिया ने दो मैच जीते हैं। ऐसे में आज साउथ अफ्रीका न सिर्फ टीम इंडिया को हराने के इरादे से खेलेगा, बल्कि सेमीफाइनल के लिए अपना टिकट भी पक्का करना चाहेगा। नगर निकाय के चौदह व पंचायती राज के एक हजार चार सौ चौबीस रिक्त सीटों के लिए होंगे चुनाव। राज्य निर्वाचन आयोग के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बिहार में उपचुनाव के तहत नगर निकाय के चौदह रिक्त सीटों और पंचायती राज संस्थाओं के एक हजार चार सौ चौबीस रिक्त सीटों पर उपचुनाव आयोजित करवाए जाएंगे। इनमें नगर निगम के दो, नगर परिषद के पांच और नगर पंचायत की सात सीटों पर उपचुनाव होंगे, जबकि पंचायती राज संस्थाओं में जिला परिषद सदस्य के चार, ग्राम पंचायत मुखिया के सत्रह, ग्राम कचहरी सरपंच के पच्चीस, पंचायत समिति के तेरह, ग्राम पंचायत सदस्य के दो सौ इक्यावन और ग्राम कचहरी के एक हजार एक सौ चौदह रिक्त सीटों पर उपचुनाव होगा। ऐसे में इसको लेकर आयोग की ओर से संबंधित जिलों के जिलाधिकारी सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी, नगर पालिका और पंचायत को मतदाता सूची तैयार करने का निर्देश दे दिया गया है। बता दें कि ये सभी सीटें आयोग के अनुसार मृत्यु, त्यागपत्र और आयोग द्वारा चुनाव को रद्द किए जाने के कारण रिक्त हुई है। आयोग की ओर से मतदाता सूची तैयार किए जाने को लेकर कार्यक्रम भी घोषित कर दिया गया है।
आईटी सेक्टर की कई दिग्गज कंपनियां आ सकती हैं बिहार। आईटी सेक्टर के बिग प्लेयर और स्टार्टअप कंपनियां अब बिहार की ओर देख रही है। बता दें कि कुछ दिनों पहले ही बिहार की राजधानी patna में आईटी कंपनी टाइगर एनालिटिक्स के द्वारा अपना ऑफिस शुरू कर काम शुरू किया गया है। वहीं अब एचसीएल टेक्नोलॉजी भी बिहार में आकर निवेश कर काम को लेकर गंभीरता से सोच रही है। दरअसल एचसीएल के दो आला अधिकारियों के द्वारा उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक से मुलाकात भी की गई थी। इस बात की जानकारी खुद उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने तस्वीर शेयर करते हुए लिखा है कि एचसीएल टेक पर चर्चा के लिए एचसीएल टेक्नोलॉजीज के एसवीपी श्री अभय चतुर्वेदी, एसवीपी और श्री थिमैया पी एसवीपी के साथ दिल्ली में एक सार्थक बैठक हुई। बिहार में केंद्र खोलना उम्मीद है जल्द ही कोई अच्छी खबर मिलेगी। इसके साथ ही उन्होंने एक दूसरा ट्वीट कर कहा है कि डब्ल्यू एफ I तेईस में बिहार पवेलियन में यूएई सराफ ग्रुप के vice chairman SH Sharafuddin Saraf और उनकी टीम से मिलकर खुशी हुई। हमने राज्य में लॉजिस्टिक्स क्षेत्र में समूह द्वारा संभावित निवेश पर चर्चा की। Bihar Board Matric Sentup परीक्षा की तिथियां घोषित। मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2024 के लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा सैद्धांतिक एवं प्रायोगिक विषयों की सेंटअप परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है, जिसके तहत यह परीक्षा 23 नवंबर 2023 से 27 नवंबर 2023 के बीच आयोजित की जाएगी, जो कि दो पालियों में होगी। ऐसे में वो अभ्यर्थी जो इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं वह इससे जुड़ी जानकारी बिहार बोर्ड की वेबसाइट या अपने स्कूल के माध्यम से ले सकते हैं। बता दें कि बोर्ड की ओर से जारी किए गए सूचना के अनुसार 23, 25 और 27 नवंबर 2023 को आयोजित होने वाली पहली पाली की परीक्षा की शुरुआत सुबह 9:20 बजे से होगी, जो कि 12:45 बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा की शुरुआत दोपहर 2 बजे से होगी और शाम 5:15 बजे तक चलेगी। इसी तरह 24 नवंबर 2023 को आयोजित होने वाली पहली पाली की परीक्षा सुबह 9:30 बजे से शुरू होगी और दोपहर 12:15 बजे तक चलेगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा दोपहर 2 बजे से शुरू होगी और शाम 4:45 बजे तक चलेगी। बता दें कि यदि कोई विद्यार्थी सेंटअप परीक्षा में शामिल नहीं होता है या फेल हो जाता है तो वैसे विद्यार्थी वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने से वंचित रह जाएंगे। आंगनबाड़ी सेविकाओं ने अपनी मांगों को लेकर भरी हुंकार। बीते दिन काफी दिनों से बिहार राज्य की आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर बिहार सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया जा रहा है। इसी कड़ी में बीते दिन आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा गोपालगंज जिला मुख्यालय के अंबेडकर चौक के पास सरकार के खिलाफ धरना प्रदर्शन किया गया। इस दौरान आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा नारों के साथ अपना विरोध प्रदर्शन किया गया और साथ ही मांग पूरी न होने पर चरणबद्ध आंदोलन करने की चेतावनी भी दी गई। इसके अलावा लहेरियासराय स्थित समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी के आवास पर भी सेविका और सहायिका के द्वारा प्रदर्शन करते हुए उनके घर का घेराव किया गया। हालांकि इस दौरान मंत्री के द्वारा उनसे बात कर उन्हें शांत भी करवाया गया। मालूम हो कि इससे पहले भी बिहार के lakhisarai में आंगनबाड़ी कर्मचारी यूनियन संघ के नेतृत्व में बिहार राज्य आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा जमकर विरोध प्रदर्शन किया गया था, जहां सेविका और सहायिका का कहना था कि उनतीस सितंबर को एक बैठक के माध्यम से बातचीत करने के बाद हमारी मांगों को पूरा करने की बात कही गई थी, लेकिन सरकार की ओर से ऐसा नहीं किया गया। ऐसे में हमारा आंदोलन आगे भी जारी रहेगा। उनका कहना है कि अगर सरकार समय रहते उनकी मांगों को पूरा करने पर विचार नहीं करती है तो आने वाले समय में इससे ज्यादा संख्या भीड़ जमा होगी और प्रदर्शन किया जाएगा। आक्रोशित सेविकाओं के द्वारा कहा गया है कि विधानसभा में पांच दिन का डेरा डालो घेराव है। katihar पहुंचा लेट्स इंस्पायर अभियान, बोले आईपीएस विकास वैभव। बीते दिन लेट्स इंस्पायर बिहार के कारवा इकतीसवां पड़ाव के रूप में युवा संवाद कार्यक्रम के माध्यम से आईपीएस विकास वैभव के द्वारा युवाओं को संबोधित करते हुए कहा गया कि बिहार गौरवशाली व्यक्तित्व और गौरव कथा के कारण धनी रहा है, मगर किसी कारण से वह गौरव गाथा कमजोर पड़ता गया है। उन्होंने कहा कि एक बार फिर से उसी पहचान को वापस लाने के लिए सम्मिलित प्रयास से कैसे बिहार की गौरव गाथा को एक बार फिर विश्व पटल पर रखा जाए, इसी को लेकर युवाओं को प्रेरित करने की कोशिश किया जा रहा। सीमांचल का पहला जिला और बिहार के इकतीसवां जिला के रूप में katihar में इसी उद्देश्य के तहत युवा संवाद कार्यक्रम आयोजित किया गया। उन्होंने कहा कि भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाने का लक्ष्य है, लेकिन यह तभी संभव होगा जब बिहार विकसित हो। बिहार जैसे पिछड़े राज्यों का जब तक पूरी तरह से विकास नहीं हो जाता है तब तक भारत विकसित नहीं हो सकता। उन्होंने लेट इंस्पायर के उद्देश्यों को लेकर बताया कि इसके तहत हम बिहार के लोगों को अपने राज्य के प्रति गर्व कराने का कोशिश कर रहे हैं। कुछ दिन पहले आई वेब सीरीज ने मिर्जापुर और पंचायत को किया पीछे। एक तरफ जहां लोग अली फजल और बिहार के लाल पंकज त्रिपाठी स्टारर मिर्जापुर तीन का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, तो वहीं कुछ दिन पहले आई एक वेब सीरीज ने मिर्जापुर और पंचायत जैसे सीरीज को भी पीछे छोड़ दिया है। हम बात कर रहे हैं प्राइम वीडियो पर आई सीरीज एस्पिरेंट्स एस दो की, जिसने दर्शकों के दिल को जीत लिया है और अब यह सीरीज लोगों की पसंदीदा सीरीज बन गई है। एक तरफ जहां मिर्जापुर को I am D B के द्वारा आठ दशमलव पाँच रेटिंग दी गई और पंचायत को आठ दशमलव नौ रेटिंग दी गई, वहीं कुछ दिनों पहले आई इस सीरीज एस्पिरेंट्स एस दो को दस में से नौ दशमलव दो की रेटिंग दी गई है। बता दें कि सीरीज में पांच एपिसोड है और यह सोशल मीडिया पर खूब सुर्खियां बटोर रही हैं। इस सीरीज की कहानी तीन दोस्त अभिलाष, गुरी और एसके के आसपास घूमती है। ये तीनों यूपीएससी अभ्यर्थी हैं। वहीं सीरीज में इनके परीक्षा उत्तीर्ण करने की कोशिश और संघर्ष को दिखाया गया है। बिहारी बर्थडे स्पेशल में आज हम बात करेंगे Chandan Biswas के बारे में। Chandan Biswas का जन्म आज ही के दिन उन्नीस सौ पचासी में बिहार की राजधानी patna में हुआ था। यह एक बंगाली साहसिक खेलकर्मी और यात्रा लेखक है। वह सोलो ट्रांस हिमालय साइकिलिंग अभियान पूरा करने वाले पहले व्यक्ति बने। उन्होंने अपनी साहसिक यात्रा पर आधारित एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म चरावती का निर्देशन किया। Chandan Biswas ने दो हज़ार दस से साहसिक खेल शुरू किए। वह पर्वतारोहण, रॉक क्लाइंबिंग और माउंटेन साइकिलिंग में भी शामिल है। हिमालय साइकिलिंग अभियान को सफलतापूर्वक पूरा करने में Chandan Biswas को फरवरी दो हज़ार सत्रह से जुलाई दो हज़ार सत्रह तक उन्हें एक सौ तिरपन दिन का समय लगा। इस यात्रा में बिस्वास ने बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और भारत तक छह हज़ार दो सौ उनचास किलोमीटर साइकिल चलाई। उन्होंने दो हज़ार अठारह में भारत के चार राज्यों में सैंतालीस दिनों में एक हज़ार किलोमीटर की दूरी तय करते हुए नर्मदा नदी ट्रेल और घाटी पर पैदल यात्रा की। इसके अलावा 2016 में उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस से पहले भाषा आंदोलन के शहीदों को श्रद्धांजलि देने के लिए कोलकाता से ढाका तक एक इंट्रा कंट्री साइकिलिंग और रनिंग टीम का नेतृत्व किया। वह पेशे से एक सिनेमेटोग्राफर है। वह नियमित रूप से समाचार पत्रों और पत्रिकाओं के लिए लिखते हैं। बिहार के 20 जिलों में नहीं होगा जेईई मेन का सेंटर। अगर आप भी जेईई मेन 2024 की परीक्षा में शामिल होने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा सुरक्षा की दृष्टि से बिहार के 20 शहरों से परीक्षा केंद्र को हटा दिया गया है। मालूम हो कि जेईई मेन 2023 की परीक्षा राज्य के 30 शहरों में आयोजित की गई थी। ऐसे में अब यह परीक्षा राज्य के केवल 10 शहरों में ही आयोजित की जाएगी, जिसमें बिहार की राजधानी patna, औरंगाबाद, आरा, भागलपुर, दरभंगा, गया, muzaffarpur, purnea, samastipur और rohtas शामिल है, जहां परीक्षा का सेंटर होगा। बता दें कि एनटीए के द्वारा राज्य के जिन 20 जिलों की हटाया गया है उसकी सूची J E main dot N T A dot A C dot in पर जारी कर दिया गया है। मालूम हो कि सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए सेंटर का गेट आधे घंटे पहले बंद कर दिया जाएगा। बिहार के उप मुख्यमंत्री पर अहमदाबाद कोर्ट में हुई सुनवाई। बीते दिन शनिवार को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपने वकील के माध्यम से अहमदाबाद ट्रायल कोर्ट को सूचित करते हुए कहा गया कि उन्होंने अपने खिलाफ आपराधिक मानहानि मामले को स्थानांतरित करने के लिए सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। ऐसे में अब इस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में 6 नवंबर को सुनवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि तेजस्वी यादव की कथित टिप्पणी की केवल गुजराती ही ठग हो सकते हैं के लिए आपराधिक मानहानि मामले में कोर्ट ने 22 सितंबर को तेजस्वी यादव को तलब किया था। वहीं तेजस्वी यादव के अनुरोध को देखते हुए कोर्ट की ओर से मामले को स्थगित कर दिया और अब इस मामले पर 2 दिसंबर को सुनवाई की जाएगी। बता दें कि शिकायतकर्ता की ओर से दावा किया गया था कि तेजस्वी यादव के द्वारा सार्वजनिक रूप से पूरे गुजराती समुदाय को लेकर जो बयान दिया गया था वह गुजरातियों को बदनाम और अपमानित करने वाला था। लाखों बच्चों के स्कूल से नाम काटे जाने पर राज्यपाल का बयान। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक के निर्देश पर स्कूलों में बिना किसी जानकारी के लंबे समय तक उपस्थित न होने वाले 22 लाख बच्चों के नाम को काट दिए गए हैं। ऐसे में अब इस पर बिहार राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा nalanda ओपन विश्वविद्यालय में आयोजित गणित विषयक अंतर्राष्ट्रीय सेमिनार में सभी को संबोधित करते हुए शिक्षा विभाग पर तीखा हमला बोला गया। उन्होंने बिना किसी का नाम लिए बगैर कहा कि बड़े अधिकारी कह रहे हैं कि महीने भर के अंदर लाखों छात्र छात्राओं के नाम को स्कूल से काट दिया गया है। ये बात वो लोग गर्व से कहते हैं, परंतु यह वास्तव में बहुत ही शर्मनाक बात है। शिक्षा विभाग को इसके लिए जवाबदेही लेनी चाहिए कि आखिर किस वजह से बच्चे स्कूल नहीं आ रहे हैं, न कि इस पर उन्हें गर्व करना चाहिए। इस बार ठंड में देखने को मिलेगी कमी। बिहार में इन दिनों तापमान में बदलाव देखा जा रहा है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार बंगाल की खाड़ी क्षेत्र की ओर से बने विशेष प्रभावों की वजह से राज्य भर में आंशिक बादलों की आवाजाही बनी रहेगी। साथ ही प्रदेश के अधिकांश जिलों में पूर्वा हवा का प्रवाह बना रहने वाला है। इधर मौसम के जानकारों का कहना है कि पछुआ हवा का प्रवाह बनने और बादलों के छटने की अधिकतम और न्यूनतम तापमान में कमी देखने को मिलेगी। सुबह के समय राज्य में हिमालय की तलहटी के क्षेत्रों में उत्तर पश्चिम एवं दक्षिण पश्चिम भागों में हल्के स्तर का कोहरा छाए रहने की संभावना है। प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में सुबह के समय धुंध छाए रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। अगले पांच दिनों के दौरान राज्य के उत्तर पश्चिम और दक्षिण पश्चिम भागों के जिलों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की क्रमिक गिरावट होने की संभावना है। मौसम जानकारों की माने तो नवंबर में आगामी एक हफ्ते तक अपेक्षित ठंड का अनुभव नहीं होगा। इस दौरान लोगों को हल्की गर्मी लगेगी, हालांकि सुबह शाम सिहरन रहेगी। नेपाल भूकंप में तत्काल सहायता चाहने वाले भारतीयों के लिए आपातकालीन संपर्क नंबर जारी। बीते शुक्रवार की रात को नेपाल समेत दिल्ली और बिहार के कई जिलों में भूकंप के झटके महसूस किए गए थे। वहीं इस भूकंप का केंद्र नेपाल में 10 किलोमीटर की गहराई पर था। बता दें कि रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 6.54 दर्ज की गई थी। वहीं इस भूकंप से नेपाल में लगभग 140 लोगों की मौत हो गई है तो कई लोग घायल भी हैं। ऐसे में अब नेपाल में घातक भूकंप के झटके के बाद भारत के द्वारा उन भारतीयों के लिए आपातकालीन संपर्क नंबर जारी किया गया है जिन्हें तत्काल सहायता की आवश्यकता है। नेपाल में भारत ने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर लिखा है कि नेपाल में हाल ही में आए भूकंप के कारण सहायता की आवश्यकता वाले भारतीयों के लिए अलर्ट आपातकालीन संपर्क नंबर नौ सात सात नौ आठ पाँच एक तीन एक छह आठ शून्य सात है। एम ई ए इंडिया। वहीं इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा भी नेपाल में भूकंप के कारण हुई जान माल की हानि पर दुख व्यक्त करते हुए ट्वीट कर लिखा है कि नेपाल में भूकंप के कारण हुई जान हानि और क्षति से अत्यंत दुखी हूं। भारत नेपाल के लोगों के साथ एकजुटता से खड़ा है और हर संभव सहायता देने के लिए तैयार है। हमारी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ है और हम घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करते हैं। राज्य के ईंट भट्टों पर खोले जाएंगे अस्थायी स्कूल। बिहार सरकार के श्रम संसाधन विभाग के द्वारा ऐसी योजना बनाई गई है कि राज्य के हर पाँच दस ईंट भट्टों पर एक स्कूल खोले जाएंगे, जिससे कि राज्य में लगभग एक हजार से अधिक अस्थायी स्कूल हो जाएंगे और इस काम में शिक्षा विभाग के साथ साथ नियोजकों की भी सहायता ली जाएगी। दरअसल विभाग का मानना है कि ईंट भट्टों पर काम करने वाले लोगों के बच्चे शिक्षा ग्रहण नहीं कर पाते और वे अपने माता-पिता के साथ काम में लग जाते हैं। वहीं यहाँ काम करने वाले ज्यादा लोग प्रवासी होते हैं, ऐसे में उनके बच्चे भी शिक्षा प्राप्त कर सके, इसको लेकर शिक्षा विभाग की ओर से यह योजना बनाई गई है। वहीं अस्थायी शिक्षण संस्थानों में समग्र शिक्षा अभियान के तहत शिक्षा विभाग की ओर से हर एक शैक्षणिक केंद्र पर दो दो शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। वहीं शिक्षण सामग्री विभाग की ओर से व्यवस्था की जाएगी और मध्याह्न भोजन के लिए इन स्कूलों को पास के नजदीकी प्राथमिकी विद्यालय से जोड़ा जाएगा।
आज अमित शाह का बिहार दौरा, भरेंगे हुंकार। आज यानी कि 5 नवंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बिहार के muzaffarpur में आ रहे हैं, जहां वे muzaffarpur के पताही हवाई अड्डा में एक जनसभा को संबोधित करने का काम करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अमित शाह का यह कार्यक्रम लोकसभा प्रवास कार्यक्रम के तहत हो रहा है। वहीं इनके आगमन को लेकर पार्टी की ओर से सभी तैयारियां पूरी कर ली गई है। पार्टी के राज्य स्तर के पदाधिकारियों के साथ साथ सोलह जिलों के कार्यकर्ताओं और नेताओं को भी रैली की तैयारियों में लगाया गया था। ऐसा दावा किया जा रहा है कि इस रैली में दो लाख लोग शामिल होंगे। बताया गया है कि आज होने वाले जनसभा की शुरुआत सुबह ग्यारह बजे से ही हो जाएगी। वहीं सभा में गृह मंत्री अमित शाह के साथ मंच पर केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह, आर के सिंह, अश्विनी चौबे, बिहार के सभी सांसद, विधायक, पूर्व मंत्री व पूर्व विधायक भी मौजूद होंगे। मालूम हो कि बीते सोलह सितंबर को अमित शाह madhubani के झंझारपुर पहुंचे थे। एक साल के भीतर अमित शाह का बिहार का यह पांचवा दौरा है। सम्राट चौधरी ने सीएम नीतीश पर बोला हमला। आज यानी कि 5 नवंबर को गृह मंत्री अमित शाह का बिहार आगमन होने वाला है। ऐसे में इनके आगमन को लेकर जेडीयू और विपक्ष नेताओं के द्वारा केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला जा रहा। वहीं तैयारियों का जायजा लेने पहुंचे बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा सीएम नीतीश पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि लालू यादव से तो कोई उम्मीद ही नहीं थी, लेकिन नीतीश कुमार ने अठारह सालों में क्या किया। उन्होंने कहा कि हवाई अड्डा को लेकर जमीन नहीं दी गई, न ही muzaffarpur के लिए, न ही patna और न ही बिहटा हवाई अड्डा के लिए जमीन दी गई। उन्होंने जेडीयू के नेताओं को चुनौती देते हुए कहा कि अगर हिम्मत है तो खुले में इस मामले को लेकर डिबेट करे। सीएम नीतीश ने खुद वादा काम पूरा नहीं किया, उन्हें तो चौबीस घंटे में इस्तीफा दे देना चाहिए। अमित शाह के बिहार दौरे पर मुकेश सहनी का तंज। एक तरफ जहां आज यानी कि 5 नवंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह अपनी muzaffarpur में होने वाली रैली को लेकर बिहार आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर अब अमित शाह के बिहार आगमन पर विकासशील इंसान पार्टी के प्रमुख मुकेश सहनी के द्वारा बीते दिन पार्टी के पांचवा स्थापना दिवस पर मनेर में मीडिया से बातचीत करते हुए अपनी प्रतिक्रिया दी गई। उन्होंने कहा कि अगर अमित शाह बिहार आ रहे हैं तो हम उनका स्वागत करते हैं। बिहार की धरती पर बिहार के लोग चालाक हैं और समझदार हैं, वे किसी के झांसे में नहीं आएंगे और अपना काम करेंगे। उन्होंने कहा कि बिहार के muzaffarpur जिले में हमारी पार्टी विकासशील इंसान पार्टी मजबूत है। बिहार आने का सभी का अधिकार है, वो यहाँ आए और अपना प्रचार करें, लेकिन इसका फायदा बीजेपी को नहीं होगा। सीएम नीतीश से लालू और तेजस्वी की मुलाकात पर जीतन राम मांझी का दावा। बीते शुक्रवार को राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मिलने के लिए मुख्यमंत्री आवास पहुंचे थे, जहां उनके बीच करीब आधे घंटे तक बातचीत हुई। लेकिन इस बात की जानकारी सामने नहीं आई कि उनके बीच आधे घंटे की बातचीत में किन मुद्दों पर बात की गई है। वहीं अब इस पर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के द्वारा बीते दिन गोदावरी स्थित अपने आवास पर मीडिया से बातचीत करते हुए दावा किया गया कि उन्होंने कहा कि अभी कांग्रेस पांच राज्यों के चुनाव में लगी है, तो नीतीश कुमार की घमंडिया सरकार को लगा होगा कि तिरस्कार के रूप में कांग्रेस को देखा, जिसके बाद लालू यादव और तेजस्वी यादव को खटका कि कहीं फिर नीतीश कुमार पलटी ना मार दे। इस परिस्थिति में दोनों नीतीश कुमार के आवास पर उनसे मिलने पहुंच गए और वहां बताया होगा कि आप चिंता मत कीजिए।
भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। 1556 में हुए पानीपत के दूसरे युद्ध में मुगल शासक अकबर ने हेमू को हराया। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने 1961 में न्यूयॉर्क की यात्रा की। भारत तथा रूस ने 2001 में अफगान सरकार में तालिबान की भागीदारी नामंजूर की। महान स्वतंत्रता सेनानी चितरंजन दास का 1870 में जन्म हुआ। हरियाणा के भूतपूर्व मुख्यमंत्री तथा स्वतंत्रता सेनानी बनारसी दास गुप्ता का जन्म 1917 में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार उदय राज सिंह का जन्म 1921 में हुआ। भारतीय राजनेता तथा मुंबई नगर पालिका के संविधान के निर्माता फिरोज शाह मेहता का निधन 1915 में हुआ। ध्रुपद तथा ख्याल गायन शैली के श्रेष्ठतम गायक फयाज खां का निधन 1950 में हुआ। प्रसिद्ध कवि एवं आलोचक विजय देव नारायण शाही का निधन उन्नीस सौ बिरासी में हुआ। प्रगतिवादी विचारधारा के लेखक और कवि नागार्जुन का निधन उन्नीस सौ अंठानवे में हुआ। हिंदी फिल्म निर्माता निर्देशक बी आर चोपड़ा का निधन 2008 में हुआ। भारत के ऐसे विलक्षण कलाकार भूपेन हजारिका का निधन 2011 में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे सीमा सुरक्षा बल के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सीमा सुरक्षा बल के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि शिलोंग टाइम्स का दावा है कि सीमा सुरक्षा बल ने अवैध रूप से एक लाख रुपए मूल्य की चीनी की कई बोरियां जब्त की और उन्हें दुकानदारों को बेच दिया। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि दावा फर्जी है। बीएसएफ इंडिया के द्वारा चीनी की जब्त की गई बोरियों को उचित जब्ती ज्ञापन पर सीमा शुल्क कार्यालय बारसोरा को सौंप दिया गया है। अब मेल आईडी से भी खुलेगा व्हाट्सएप अकाउंट। व्हाट्सएप एंड्रॉइड और आईओएस के लिए एक नया फीचर पर काम कर रहा है, जिसकी मदद से आप जीमेल आईडी की बदौलत अपने अकाउंट को लॉगिन कर पाएंगे। वर्तमान में व्हाट्सएप अकाउंट को स्मार्टफोन पर ओपन करने के लिए मोबाइल नंबर की जरूरत होती है, लेकिन जल्द ही आप मेल आईडी की मदद से भी अपने व्हाट्सएप अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। हालांकि इसके लिए जरूरी होगा कि आपको पहले अपनी मेल आईडी अकाउंट के साथ वेरीफाई करनी होगी। मेल आईडी को वेरीफाई करने के लिए आपको मेल आईडी को दर्ज कर इस पर आई ओटीपी को सबमिट करना होगा। मेल आईडी वेरीफाई हो जाने के बाद आप अपना व्हाट्सएप अकाउंट इसकी मदद से भी खोल पाएंगे। फिलहाल ये फीचर कुछ एंड्रॉइड और आईओएस बीटा टेस्टर्स के लिए जारी किया गया है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। वेबसाइट के मुताबिक व्हाट्सएप नए ईमेल एड्रेस ऑप्शन पर काम कर रही है, जो यूजर्स को सेटिंग के अंदर मिलेगा। अगर आप भी व्हाट्सएप के तमाम नए फीचर्स को पहले पाना चाहते हैं तो बीटा प्रोग्राम के लिए एनरोल कर सकते हैं। 6 नवंबर से शुरू होगा शिक्षकों का इंडक्शन ट्रेनिंग सेशन। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की गई परीक्षा से चयनित हुई नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र दिया जा चुका है। ऐसे में अब इन्हें प्रशिक्षण देने की तैयारी शुरू हो गई है। बता दें कि इसको लेकर शिक्षा विभाग के द्वारा शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है, जिसके तहत शिक्षकों का इंडक्शन ट्रेनिंग सेंटर 6 नवंबर यानी कि कल से शुरू होने वाला है, जिसमें नवनियुक्त शिक्षकों को आधुनिक विभागीय गतिविधि, तकनीकों और कार्यशैली से परिचित कराया जाएगा। इसके साथ ही कक्षा शिक्षण के लिए खुद को तैयार भी कर पाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नवनियुक्त शिक्षकों को प्रशिक्षण के दौरान अनुशासन, व्यवहारिक कक्षा शिक्षण, कक्षा की समस्याएं, छात्रों व अभिभावकों के साथ बातचीत और विचारों के आदान प्रदान, विभिन्न मनोवैज्ञानिक विधियों के माध्यम से समानता आधारित शिक्षा प्रदान करने के महत्व के संबंध में शिक्षा विभाग की उपलब्धियों और वर्तमान शिक्षा के बारे में जानकारी दी जाएगी। बता दें कि इस इंडक्शन ट्रेनिंग सेंटर की जांच भी की जाएगी, जो कि जिलाधिकारी, उप विकास आयुक्त अथवा अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा समय समय पर किया जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, Bihar Police, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपा करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य में पारुमला पेरुनल उत्सव मनाया गया है? Option A Tamil Nadu, option B Andhra Pradesh, option C Karnataka, option D Kerala. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी केरल। अगला सवाल, हाल ही में केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो 2023 का उद्घाटन किया है? Option A Mumbai, option B New Delhi, option C Bengaluru, option D Chandigarh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बेंगलुरु। अगला सवाल, बिहार की दूसरी आधिकारिक भाषा है? Option A Santhali, option B Urdu, option C Maithili, option D Bhojpuri. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उर्दू। अगला सवाल, बिहार का साक्षरता में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए सत्ताईसवां, ऑप्शन बी तैंतीसवां, ऑप्शन सी उनतीसवां, ऑप्शन डी पैंतीसवां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पैंतीसवां। अगला सवाल, बारहवीं सदी के प्रारंभ में किसके द्वारा बिहार में एक मजबूत वंश की नींव रखी गई थी? Option A Badar Khan Lohani, option B Sher Shah Suri, option C Madanpal, option D Sikandar Lodi. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मदनपाल। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, सदुल्ला पलवी, नुनू गोलू कुमार, मुन्ना कुमार, ध्रुव कुमार, कपिल देव शाह, प्रहलाद कुमार, वेद प्रकाश सिंह, रंजीत मिश्रा, राजीव कुमार, अतीक खान, सिद्धार्थ कुमार, अनवर करीम खान, बबलू कुमार, विकास दास, शिवम कुमार पटेल। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आज भारत और साउथ अफ्रीका के बीच होने वाले मैच में किस टीम का पलड़ा भारी है और टीम इंडिया की ओर से किस खिलाड़ी का प्रदर्शन सबसे अच्छा रह सकता है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।